अस्सी के दशक में Vinod Khanna स्टारडम के चरम पर थे। यही वो समय था जब उनकी लोकप्रियता अमिताभ बच्चन के बराबर हो चली थी। कहा जाने लगा था कि जल्दी वह अमिताभ को पीछे छोड़कर इंडस्ट्री के टॉप सुपरस्टार बन जाएंगे। लेकिन इसी दौरान अपनी माता के देहांत से Vinod Khanna टूट गए। उसी समय उनके दोस्त Mahesh Bhatt ने उन्हें अध्यात्म की ओर जाने की सलाह देते हुए ओशो रजनीश के बारे में बताया। एक इंटरव्यू में Mahesh Bhatt ने इस बात का जिक्र करते हुए कहा था, ज्यादा लोग नहीं जानते, लेकिन मैं ही Vinod Khanna को ओशो रजनीश के पुणे आश्रम लेकर गया था। मां की मृत्यु से दुखी विनोद को मेरे साथ उस आश्रम में काफी सुकून मिला। हम दोनों सन्यासी बन गए। हम उन दिनों भगवा चोला पहना करते थे। कुछ समय बाद मैं आश्रम से निकल आया, लेकिन विनोद वहीं रुक गए। उन्हें ओशो ने वहां रुकने के लिए मना लिया और फिर वह विनोद को अपने साथ अमेरिका ले गए। पांच वर्ष तक सन्यासी जीवन जीने के बाद विनोद फिर से मुंबई आ गए और फिल्मी दुनिया में दोबारा कदम रखा। Vinod Khanna ने रजनीश के आश्रम को छोड़कर Bollywood में फिल्म इंसाफ से धमाकेदार वापसी की। Mahesh Bhatt इस मौके को कैश करना चाहते थे, इसलिए उन्होंने अपने भाई mukesh bhatt को प्रोड्यूसर बनाकर Vinod Khanna को लेकर फिल्म जुर्म की शुरुआत कर दी। Mahesh Bhatt फिल्म तो बनाना चाहते थे, लेकिन Vinod Khanna को पैसे देने में आनाकानी करने लगे। Vinod Khanna इस बात से बहुत नाराज हुए और वो आए दिन शूटिंग कैंसिल करने लगे। इस तरह गुस्से में विनोद ने लगातार 40 दिन तक शूटिंग कैंसिल कराई थी। जब पैसे न मिलने की वजह से Vinod Khanna ने उनकी फिल्म अटका दी तो mukesh bhatt ने Vinod Khanna के खिलाफ जहर उगलना शुरू कर दिया। वो उनके खिलाफ पब्लिक में उल जलूल स्टेटमेंट देने लगे। कुछ समय तक तो Vinod Khanna शांत रहे, लेकिन जब उन्हें लगा कि पानी सर के ऊपर जाने लगा है तो उनका गुस्सा भी सातवें आसमान पर पहुंच गया। आखिर एक दिन स्टूडियो में उनका mukesh bhatt से सामना हो गया। Vinod Khanna इतने गुस्से में थे कि मुकेश को देखते ही उन्हें कई चांटे जड़ दिए, जिसके बाद Mahesh Bhatt और Vinod Khanna की दोस्ती टूट गई। Mahesh Bhatt जो खुद को Vinod Khanna का बहुत अच्छा दोस्त बताते थे, उन्होंने यहां तक कह दिया कि मैं विनोद के स्पॉट बॉय को हीरो बना लूंगा, लेकिन विनोद को अपने फिल्म में साइन नहीं करूंगा। दोस्तों, Bollywood के इसी प्रकार के इंटरेस्टिंग किस्से सुनने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.